नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि, जय हिंद दोस्तों, मैं किशन आप सबका स्वागत करता हूं। चलिए शुरू करते हैं आज के डिफेंस समाचारों को। बढ़ते हैं पहले डिफेंस अपडेट की तरफ। दोस्तों, ऑपरेशन मेघदूत आज के दिन ही किया गया था और 40 साल पहले भारतीय सेना ने सियाचिन ग्लेशियर पर पूरा कब्जा किया था। बता दें कि इस सालगिरह के मौके पर इंडियन एयरफोर्स का लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर समुद्र तल से अठारह फीट की ऊंचाई पर सियाचिन ग्लेशियर पर उतरा। और मैं आपको बता दूं कि वायुसेना एचएएल से एक सौ छप्पन और प्रचंड विमानों का अधिग्रहण भी करना चाहती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ, जो कि हाई एल्टीट्यूड वाले R U A V two hundred drone को लेकर आ रही है। आखिरकार दो सालों के बाद एचएएल ने R U A V two hundred drone की असेंबली शुरू कर दी है, जो कि एक बहुत महत्वपूर्ण कदम है दोस्तों। R U A V two hundred जो कि रोटरी अनमैन्ड एरियल व्हीकल है, इसे खास तौर पर उच्च ऊंचाई वाले लॉजिस्टिक ऑपरेशन के लिए तैयार किया गया है, जिसे कि एल डी एच ए के नाम से भी जाना जाता है। दरअसल एचएएल ने R U A V two hundred के लिए डी आर डी ओ और आई I T Kanpur के साथ साझेदारी की है और R U A V two hundred की जो महत्वपूर्ण पेलोड क्षमता है वो इसे कठोर परिस्थितियों में काम करने की क्षमता प्रदान करती है, खासकर कि हाई एल्टीट्यूड रीजन में। अगर बात करें इसकी स्पेसिफिकेशन की तो इसका मैक्सिमम टेक ऑफ वेट 200 किलोग्राम का है, इंड्योरेंस टाइम तीन घंटे का है, ऑपरेटिंग टेम्परेचर रेंज है इसका माइनस थर्टी फाइव से fifty five degree Celsius, payload क्षमता है 40 किलोग्राम की और मैक्सिमम रेंज है 400 किलोमीटर की। इसकी सर्विस सीलिंग 6000 मीटर है। बता दें कि इसमें इलेक्ट्रो ऑप्टिकल डे और नाइट कैमरा लगा है, जिसके जरिए ये रिकॉनेसेंस और सर्विलेंस मिशन भी कर सकता है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ, जो कि भारतीय वायुसेना के 114 MRFA टेंडर को लेकर आ रही है। भारतीय वायुसेना के deputy chief air marshal Ashutosh Dixit ji ने कहा है कि 114 multi role fighter aircraft tender में जो भी कंपनियां शामिल हैं उन्हें भारत निर्मित हथियारों के इंटीग्रेशन को प्राथमिकता देनी होगी। इंडियन एयरफोर्स ने MRFA टेंडर में भाग लेने वाले अलग अलग ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर्स के साथ बातचीत की है, जिसमें प्रस्तावित फाइटर जेट पर भारतीय हथियारों का निर्बाध इंटीग्रेशन की आवश्यकता पर जोर दिया गया है, जो कि सुनिश्चित करता है कि इंडियन एयरफोर्स हथियारों के लिए अपने घरेलू रक्षा उद्योग का फायदा उठाएगी, जिससे कि हमारी विदेशी आपूर्तिकर्ताओं पर निर्भरता कम होगी। वहीं कहा जा रहा है कि इंडियन एयरफोर्स ने संभावित निर्माताओं के साथ चर्चा की है, जिस पर इस बात पर भी जोर दिया गया है कि वे फाइटर जेट के लिए इंडियन एयरफोर्स की पसंद के हथियारों को सीमित नहीं कर सकते। हथियारों के सिलेक्शन यानी कि चयन में एक खुलापन और लचीलापन सुनिश्चित होना चाहिए। आपको बता दें कि भारतीय वायुसेना साफ तौर पर कह चुकी है कि यदि ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर जो नेसेसरी यानी कि आवश्यक सोर्स कोड है उन्हें अगर नहीं देती है तो वो भारतीय हथियारों को इंटीग्रेट करने का वित्तीय बोझ भी नहीं उठाएगी। बात साफ हो गई है कि अगर आप सोर्स कोड नहीं देंगे तो आपको टेंडर से दूरी बनानी पड़ सकती है। इसीलिए भाग लेने वाली जो कंपनियां हैं उन्हें भारतीय हथियारों के इंटीग्रेशन को सुविधाजनक बनाने के लिए पूरी ट्रांसपेरेंसी दिखानी होगी और जो भी ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर्स हैं वो अगर भारतीय वायुसेना की इन बातों को मानता है तो उसे अपने कॉम्पिटिटिव्स पर एक बड़ा फायदा मिलेगा। यानी बात साफ हो जाती है कि भारतीय वायुसेना MRFA फाइटर जेट्स को लेकर काफी एक्टिवली काम कर रही है और इंडियन मेड वेपन्स को इसमें इंटीग्रेट करने का सबसे बड़ा रीजन ये है, एक तो भारत निर्मित हथियार इन पे लगेंगे, जिसके लिए बाकायदा सोर्स कोड को लेकर भी बातचीत हो गई है कि भैया आपको सोर्स कोड देने में कोई भी आनाकानी नहीं करनी है।
बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी ने तेजस मार्क टू प्रोग्राम के लिए अधिक आत्मनिर्भरता का लक्ष्य रखा है। पहल यह है कि इसमें जो महत्वपूर्ण कंपोनेंट्स हैं उन्हें भारत के निजी क्षेत्र की कंपनियां सहयोग के साथ तैयार करेंगी, जिसमें कि एक है रिट्रैक्टेबल इन फ्लाइट रिफ्यूलिंग प्रोब। दरअसल अगर मैं वर्तमान की बात करूं तो Tejas mark one A fighter jet में British aerospace company Cobham limited के द्वारा fixed in flight refuelling probe है और एचएएल का लक्ष्य अब यह है कि तेजस मार्क टू कंपोनेंट्स के लिए विदेशी मूल उपकरण निर्माताओं पर अपनी निर्भरता को कम करना है और घरेलू स्तर पर यह जो रिफ्यूलिंग प्रोब है उसे तैयार किया जाएगा। आपको बता दें कि इस स्वदेशी रिफ्यूलिंग प्रोब का जो विकास है यानी कि डेवलपमेंट है वो तेजस मार्क टू तक सीमित नहीं है और एचएएल इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल पांचवी पीढ़ी के एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट यानी कि एएमसीए में भी इंटीग्रेट करने की योजना बनाई है। ये कदम भविष्य के भारतीय फाइटर जेट्स के लिए एक स्टैंडर्डाइज घरेलू समाधान बनने पर ध्यान केंद्रित करने का भी प्रतीक है। हालांकि दोस्तों, घरेलू स्तर पर इस रिफ्यूलिंग प्रोब को बनाना कोई आसान काम नहीं है, इसमें कई तरीके की चुनौतियां भी हैं और ऐसे में एचएएल को अब ये सुनिश्चित करना है कि सहयोगी कंपनियों के पास इस परियोजना की आवश्यकता को पूरा करने के लिए ज़रूरी तकनीकी विशेषज्ञता या बुनियादी ढांचा है या नहीं। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, भारत ने 21 से 24 अप्रैल 2024 तक बंगाल की खाड़ी क्षेत्र में नोटम नोटिस जारी किया है और ये कदम आमतौर पर आप सब जानते हैं मिसाइल परीक्षण से पहले होता है। ऐसे में कहा जा रहा है कि इस दौरान एक मिसाइल प्रणाली का परीक्षण किया जा सकता है, क्योंकि इस नोटम का जो डेजिग्नेटेड एरिया है वो है 980 किलोमीटर का, जो कि लॉन्ग रेंज की मिसाइल का परीक्षण का संकेत दे रहा है। ऐसे में हो सकता है कि इस दौरान आईटीसीएम, जो कि एक सबसोनिक क्रूज मिसाइल है जिसे कि लंबी दूरी की प्रतिरोधक क्षमता के लिए डिजाइन किया गया है, उसका परीक्षण हो सकता है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ, जो कि जेन टेक्नोलॉजीज को लेकर आ रही है। दोस्तों, जेन टेक्नोलॉजीज ने हाल ही में भारतीय सेना को 40 से अधिक ground based combat training simulator दिए हैं और ऐसा करके उन्होंने एक अपनी क्षमता का यहाँ पर उदाहरण दिया है। लेकिन अब जेन टेक्नोलॉजीज भारतीय वायुसेना और भारतीय नौसेना के लिए भी इसी तरीके के जो ट्रेनिंग सिमुलेटर्स हैं उन्हें देने की बात कर रही है। बता दें कि वर्तमान में कंपनी वॉरशिप क्रू और फाइटर जेट पायलटों के लिए ट्रेनिंग सिमुलेटर बनाने के लिए बातचीत कर रही है और ये जो एडवांस सिमुलेटर हैं वो रियलिस्टिक ट्रेनिंग एनवायरनमेंट प्रदान करेंगे, जिससे कि जो वायुसैनिक और नौसेना के कर्मी हैं उन्हें अपने कौशल को सुधारने और एक सुरक्षित और नियंत्रित सेटिंग में जटिल युद्ध अभ्यास करने का अभ्यास करने की अनुमति मिलेगी। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। दोस्तों, आर्मीनिया की सेना अब कई तरीके के मॉडर्नाइजेशन एफर्ट्स पर लगी हुई है, खास करके अपने तोपखाने के क्षेत्र में। 2020 में नागोर्नो काराबाख युद्ध के दौरान उनकी सैकड़ों गन्स को नुकसान पहुंचा था। अब वो अपनी इन पुरानी सोवियत युग की जो गन्स हैं उन्हें बदलने के लिए भारत निर्मित भारतीय हॉवित्जर ATAGS और मल्टी टेरन आर्टिलरी गन यानी कि मार्क एक सौ पचपन बटे थर्टी नाइन कैलिबर खरीदने पर विचार कर रही है। अभी तक आर्मेनिया की सेना रूस निर्मित डी ट्वेंटी और डी थर्टी हॉवित्जर पर निर्भर है। आपको बता दें कि जो मार्ग है वो आर्मेनिया के लिए एक जबरदस्त क्षमता प्रदान करेगा। Four by four wheeled chassis पर स्थापित मार्ग अपनी जबरदस्त मोबिलिटी का दावा करती है, जो कि आर्मेनिया के पहाड़ी इलाकों में नेविगेट करने में काफी महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। वहीं भारतीय सेना ने 307 ATAGS यूनिटों के लिए पर्याप्त ऑर्डर देने की भी योजना बनाई है। आर्मेनिया वर्तमान में ATAGS के लिए एकमात्र घोषित ग्राहक बन चुका है। 2023 में उन्होंने 84 ATAGS के साथ बहत्तर मार्ग यूनिटों के लिए समझौता साइन किया था। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों। भारतीय नौसेना दोस्तों भारतीय नौसेना का Aero L thirty nine Alberto aircraft Bharat के रक्षा प्रतिष्ठान के लिए कई उद्देश्यों को पूरा कर रहा है। एक निजी कंपनी के स्वामित्व वाला ये विमान भारतीय नौसेना सीरियल नंबर के तहत ऑपरेट करती है, जो कि ऑपरेशन को सरल बनाता है और सिविल सर्टिफिकेशन की जो ज़रूरत है उसको दरकिनार करता है। एल थर्टी नाइन जिसे कि पहली बार एरो इंडिया 2023 में एक प्रदर्शनी के रूप में सार्वजनिक रूप से प्रदर्शित किया गया था। एल थर्टी नाइन की भूमिका भारतीय नौसेना के लिए दुश्मनों के पायलट प्रशिक्षण से कहीं आगे तक फैली हुई है और ये डीआरडीओ के द्वारा शुरू की गई परियोजना में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। खास करके L thirty nine Tejas mark two fighter jet के लिए डिजाइन किए गए डीआरडीओ के इंफ्रारेड सर्च एंड ट्रैक यानी कि आईआरएसटी के उड़ान परीक्षणों के दूसरे फेज के लिए प्रमुख दावेदार भी होगा। और एल थर्टी नाइन की परफॉर्मेंस डीआरडीओ को अलग-अलग जो परीक्षण उद्देश्य है उन्हें पूरा करने का एक बड़ा फायदा देती है। बता दें कि इस एयरक्राफ्ट से आईआरएसटी परीक्षणों के अलावा इसका इस्तेमाल अन्य Defence technology इवैल्यूएशन में भी किया जा सकता है। साथ ही भारतीय वायुसेना को एल थर्टी नाइन की क्षमताओं का भी फायदा मिलता है। दरअसल ये हवाई युद्ध वाला जो युद्ध अभ्यास होता है उस दौरान एक दुश्मन के विमानों के प्रदर्शन का अनुकरण करता है, जिससे कि भारतीय वायुसेना के जो पायलट्स हैं उन्हें अपने प्रतिद्वंदियों के खिलाफ कैसे रिएक्ट करना है उसकी ट्रेनिंग भी देता है। एल थर्टी नाइन को टारगेट टोइंग मिशन के लिए भी डिप्लॉय किया जा सकता है, जो कि भारतीय वायुसेना के पायलटों को उनके कॉम्बैट स्किल्स को निखारने के लिए एक रियलिस्टिक एरियल टारगेट प्रदान करता है। चलिए बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ दोस्तों। दोस्तों ईरान अब काफी एक्टिव हो चुका है क्योंकि अब जंग के बड़े आसार दिखने लगे हैं। दरअसल दोस्तों ईरान की नौसेना के कमांडोज ने इसराइल से जुड़े जिस जहाज पर कब्जा किया है उसमें भारतीय नागरिक सवार हैं। बता दें कि ये जहाज यूएई से चला जिसमें कि सत्रह भारतीय हैं। दरअसल MSC Aries नाम का ये जो शिप है वो मुंबई के जवाहरलाल नेहरू पोर्ट के लिए रवाना हुआ था। जैसे ही ये होर्मुज स्ट्रेट के पास गुजरा उसी समय ईरान के इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड कोर के कमांडोज हेलीकॉप्टर से उतरे और इस पर कब्जा कर लिया। हालांकि अभी तक ज्यादा जानकारी इस बारे में सामने नहीं आई है, लेकिन ईरान ने बता दिया कि ये जहाज उनके कब्जे में है। यानी कि दोस्तों ईरान और इसराइल के तनाव की वजह से भारतीय इसका शिकार हो रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ दोस्तों 24 घंटे का वक्त और बचा हुआ है, जिसमें ऐसा कहा जा रहा है कि ईरान कभी भी इसराइल पर एक बड़ा हमला कर सकता है, क्योंकि ईरानी सैन्य कमांडरों के मारे जाने के बाद अब ईरान पर काफ़ी प्रेशर आ गया है, इसीलिए वो अब बदला लेने के मूड में है। दरअसल अगर ईरान ऐसा नहीं करता तो उसे लोग पेपर टाइगर समझने लगेंगे और यही वजह है कि ईरान इसराइल पर मिसाइल और ड्रोन की मदद से हमला करना चाह रहा है। लेकिन दूसरी तरफ इसराइल और उसका सहयोगी अमेरिका भी तैयार है। ऐसे में दोस्तों कहा जा रहा है कहीं तीसरा वर्ल्ड वार ना भड़क जाए। वहीं इसराइल ने भी अपने आयरन डोम से लेकर दूसरे जो एयर डिफेंस सिस्टम्स हैं उन्हें डिप्लॉय कर दिया है। इसके अलावा इसराइल ने अपने एफ थर्टी फाइव फाइटर जेट्स को भी रेडी रखा है। वहीं दोस्तों कहा जा रहा है कि अमेरिका, इसराइल और ब्रिटेन तीनों को अब ये लग रहा है कि ये बात बिल्कुल श्योर है कि ईरान पलटवार ज़रूर करेगा। इसीलिए अमेरिका ने इसराइल में अपने जो उनके डिप्लोमेट्स हैं उन्हें कहा है कि वो बाहर ना निकलें। अगर ये जंग शुरू होती है ईरान इसराइल की तो ये लड़ाई बहुत गंभीर परिणाम दे सकती है। इसकी कीमत दुनिया को चुकानी पड़ सकती है, भले ही दोनों देश परमाणु हमला ना भी करे तो, क्योंकि इस लड़ाई से दोस्तों पूरी दुनिया की जो इकोनॉमी है उस पर बुरा असर पड़ सकता है। बहुत चीज़ें दोस्तों, इसलिए कोशिश यही होनी चाहिए कि दोनों को बातचीत का रास्ता अपनाना चाहिए, क्योंकि ये जंग शुरू हुई तो फिर वो रूस यूक्रेन वाला हाल ना हो जाए। हालांकि दोस्तों ईरान को भी एक बड़ी कीमत चुकानी पड़ सकती है। इस बारे में इसराइल ने भी एक बड़ा दावा कर दिया है। इसराइल हाई अलर्ट पर है। बढ़ते नेक्स्ट अपडेट की तरफ। वहीं दूसरी तरफ दोस्तों मालदीव ने बिल्कुल चाइना को अपना सब कुछ दे दिया है। ऐसे में दोस्तों अब खबर ये आ रही है कि चाइना ने मालदीव पर अपना सिकंजा कसना तेज कर दिया है। दरअसल अब मालदीव की जो मुइज्जू गवर्नमेंट है उन्होंने चाइना की जो ब्लैकलिस्ट कंपनी है सीएमसी इंजीनियरिंग, उन्हें लामो होटल पर कद्दू एयरपोर्ट बनाने का ठेका दे दिया है। दरअसल ये चाइना की वो कंपनी है जिसे कि एशियन डेवलपमेंट बैंक का नियमों का उल्लंघन करते हुए पाया गया था। यही नहीं, चाइना की इस कंपनी को वर्ल्ड बैंक ने भी ब्लैकलिस्ट किया हुआ है। फिलहाल ये थे अभी तक के टॉप Defense Updates. वीडियो के संबंध में कोई प्रश्न, जवाब, आपको कोई सवाल है कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर पूछ सकते हैं। मिलता हूँ नए वीडियो के साथ, चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।